Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. So आज के इस video में हम एक और नई government yojana के बारे में बात करेंगे, गवर्नमेंट स्कीम के बारे में बात करेंगे, जो कि है pm internship scheme. इस योजना के अंतर्गत पाँच हजार रुपये हर एक कैंडिडेट को यहाँ पर दिया जाएगा जो भी यहाँ पर ये internship करता है। और pradhanmantri internship yojana है, सो ऑल इंडिया, पूरे भारतवर्ष के जो कैंडिडेट हैं, छात्र हैं, उन सभी के लिए ये योजना है। अगर हम बात करें इसमें क्वालिफिकेशन की, कौन इस internship के लिए एलिजिबल है, तो मिनिमम टेंथ पास आप होना चाहिए। टेंथ पास से लेकर के हायर क्वालिफिकेशन आपकी जो भी हो, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बाकी अदर जो भी रिक्वायरमेंट है, जो भी eligibility कंडीशंस हैं, वो हम आगे देखेंगे। अभी आप देख रहे हैं स्क्रीन पर ये pm internship scheme की ऑफिशियल, अ, पोर्टल है ये। सो, इस पोर्टल पर आकर के आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अभी ये न्यू स्कीम है 2024-25 के लिए, तो यहाँ पर अभी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं हुए हैं। आप यहाँ पर देख पाएंगे, यहाँ दिया गया है the portal is now open for partner companies के लिए ओपन हो गया है, बट यहाँ पर the portal will soon be open for youth. ठीक है, तो लेकिन अप्लाई करने से पहले, रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए, इसके क्या benifits हैं। वैसे मैंने आपको मेंशन कर दिया है, पाँच हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार के द्वारा आपको दिया जाएगा। साल में आप साठ हजार रुपये यहाँ पर ले सकते हैं इस internship के अंतर्गत। सो, सारी इंफॉर्मेशन के लिए, सारी जानकारी के लिए video में बने रहिएगा। हम इसी के जो नोटिस है, जो गाइडलाइन है, उसके थ्रू हम सारी इंफॉर्मेशन लेने वाले हैं। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आप भी एलिजिबल हैं और आपको भी अप्लाई करना है तो इस पोर्टल पर अपडेट रहिएगा। बहुत जल्द इस पर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं। सो, यहाँ पर आप देखेंगे pradhanmantri internship yojana pilot project वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए दिशा निर्देश। बजट 2024-25 में ये internship yojana के बारे में बताया गया था और इसमें ये बताया गया था कि इसका जो मेन उद्देश्य है कि पाँच साल में, अगले जो पाँच साल हैं उसमें टॉप जो 500 कंपनीज हैं उन सभी में करोड़ों युवाओं को internship का अवसर प्रदान किया जाएगा। तो अगले जो पाँच साल रहेंगे, अभी यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है और आगे के जो पाँच साल हैं उसमें 500 यहाँ पर टॉप कंपनीज हैं जिनसे आपको internship करने का मौका यहाँ पर दिया जा रहा है। इस योजना के माध्यम से युवाओं को 12 महीने तक विभिन्न व्यवसाय और रोजगार के अवसरों में वास्तविक जीवन के कारोबारी माहौल का अनुभव मिलेगा। ओके, और यहाँ पर आपका जो क्लासेस में बैठ कर के आपको ज़्यादा वर्क नहीं रहेगा, फील्ड वर्क में ही आपका प्रैक्टिकल वर्क यहाँ पर ज़्यादा रहेगा। आपको यहाँ सिखाया जाएगा, जो भी आपका टैलेंट है या जिसमें भी आपका इंटरेस्ट है, आप उस हिसाब से आप अपना जो कोर्स है वो चूज कर सकते हैं और उसमें आप internship कर सकते हैं। इसके अंतर्गत आई थिंक आपको 5 ऑप्शंस दिए जाएंगे जो आप चूज कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर एक एक करके डिटेल देख लेते हैं।
अगर हम कार्य क्षेत्र की बात करें तो ये जो योजना है, बाकी और भी अलग-अलग स्कीम्स गवर्नमेंट के द्वारा लाई जाती हैं, लेकिन उसके कुछ लिमिटेशन होते हैं, कुछ जो एरियाज हैं जैसे यूटीज़ में या कुछ स्टेट्स में रहती है, लेकिन ये जो योजना रहेगी ये आपकी भारत के सभी राज्यों में, सभी केंद्र शासित प्रदेशों में ये कार्यान्वित की जा रही है और ऐसी सभी केंद्रीय राज्य योजनाओं से स्वतंत्र रूप से संचालित होगी। बाकी अदर जो भी संचालित हो रही हैं, अभी चल रही हैं, वो चलती रहेंगी, लेकिन ये अपने आप में एक अलग योजना रहेगी और सभी स्टेट्स में, सभी यूटीज में यहाँ पर ये योजना लागू की गई है। अब पायलट परियोजना की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? तो एक तो इसका जो ड्यूरेशन है, इस internship की अवधि जो रहेगी वो 12 महीने, एक साल की आपको यहाँ पर internship दी जाएगी, जिसमें आपको वास्तविक कार्य का अनुभव नौकरी के माहौल में बिताना होगा, ना कि कक्षा में। ठीक है, तो यहाँ क्लासरूम में बैठकर को आपको ज़्यादा नहीं रहना होगा, आपको प्रैक्टिकल वर्क यहाँ पर ज़्यादा रहेगा, जिससे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकेंगे। eligibility में देखेंगे तो आपकी एज 21 से 24 साल होनी चाहिए। अप्लाई करने की जो लास्ट डेट रहेगी उस तक, उस लास्ट डेट से जब भी लास्ट डेट होगी उसमें आपकी एज 21 से 24 के बीच होनी चाहिए। भारतीय राष्ट्रीयता से संबंधित हो, मीन्स आप नेशनल, जो इंडियन सिटीजन आप होना चाहिए, आपकी नेशनलिटी। जो पूर्णकालिक रोजगार में नहीं हो, आप किसी भी तरह का कोई जॉब नहीं कर रहे हो पूर्णकालिक, और पूर्णकालिक शिक्षा में नहीं लगे हुए हों, ठीक है, रेगुलर जो education है, जो आप पढ़ाई कर रहे हैं उसमें ना लगे हों। यहाँ पर ऑनलाइन और जो डिस्टेंस मोड से जो education यानी जो शिक्षा ले रहे हैं, प्रोग्राम में नामांकित हैं, वो उम्मीदवार यहाँ पर आवेदन करने के पात्र रहेंगे। शैक्षणिक योग्यता क्या है? तो यहाँ पर टेंथ ट्वेल्थ पास कर सकते हैं। आईटीआई का सर्टिफिकेट आपके पास है, आप इस internship में अप्लाई कर सकते हैं। पॉलिटेक्निक संस्थान से आपने डिप्लोमा किया है, या जिन्होंने BA, BSc, BCom, BCA, BBA, B pharma ये डिग्री भी ली है, वे सभी यहाँ पर एलिजिबल होंगे। शैक्षणिक योग्यता देखने के बाद अयोग्यता मा, मानदंड देखेंगे कि कौन इसके लिए अयोग्य है, कौन इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ITI, I sorry IIT, IIM, राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालयों आईआईएसईआर या एनआईडी या आईआईआईटी ट्रिपल आईटी से जो ग्रेजुएशन है वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे। जिनके पास CA, CMA, CS, MBBS, BDS, MBA कोई भी मास्टर डिग्री या हायर क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे। वे कैंडिडेट जो केंद्र सरकार या राज्य सरकार की योजनाओं के अंतर्गत किसी कौशल या प्रशिक्षता internship या छात्र प्रशिक्षण कार्यक्रम में भाग ले रहे हैं, वो भी इस योजना के अंतर्गत लागू, इस योजना में भाग नहीं ले सकते। जिन्होंने किसी भी राष्ट्रीय प्रशिक्षुता प्रशिक्षण योजना, योजना जैसे कि एन ए टी एस या राष्ट्रीय प्रशिक्षुता संवर्धन योजना एन ए पी एस के तहत प्रशिक्षुता की है, वो भी यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे।
यदि उम्मीदवार के परिवार के किसी भी सदस्य की आय वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए 8 लाख से अधिक है, वो भी यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे। मींस आपकी फैमिली एनुअल इनकम 8 लाख या 8 लाख से कम होनी चाहिए। यदि परिवार का कोई सदस्य स्थायी या रेगुलर गवर्नमेंट जॉब में है तो वो भी यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे। तो ये कंडीशंस देख लीजिएगा आप, इनमें से कोई भी अगर आपके पास मैच करती है तो फिर आप इस internship का लाभ नहीं ले सकेंगे। अब अगर हम बेनिफिट की बात करें तो इसमें जो लाभ है वो आपको डीबीटी योजना, ये एक प्रत्यक्ष लाभ है, तो इसमें आपका जो अमाउंट है पाँच हज़ार रुपये वो सीधे आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा। एंड इसमें महीने में आपको मासिक सहायता यहाँ पर आपको दी जा रही है, हर महीने आपको पाँच हज़ार रुपये यहाँ पर दिए जाएंगे, बारह महीने तक दिए जाएंगे। सो आपका एक साल का साठ हज़ार रुपये यहाँ पर, अ, सरकार की तरफ से ये आपको दिया जाएगा। बाकी आकस्मिक व्यय के लिए भी यहाँ पर छह हज़ार रुपये एक मुश्त वेतन यहाँ पर वितरित किया जाएगा। प्रशिक्षण लागत जो भी रहेगी वो कंपनी की रहेगी। एंड प्रशासनिक लागत वगैरह के बारे में यहाँ बताया गया। बीमा कवरेज जो भारत सरकार की बीमा योजना है, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत प्रत्येक व्यक्तिगत इंटर्न को बीमा कवरेज भी यहाँ पर प्रदान किया जाएगा, जिसके लिए प्रीमियम राशि सरकार द्वारा प्रदान की जाएगी। इसके अलावा कंपनी इंटर्न को अतिरिक्त दुर्घटना बीमा कवरेज भी प्रदान कर सकती है। तो यहाँ पर आपको बीमा कवरेज भी दिया जाएगा। देखिए यहाँ पर जो मैं आपको पहले बता रही थी कि आपको यहाँ पर पांच internship अवसरों के लिए आवेदन आप यहाँ कर सकते हैं। फाइव यहाँ पर आपको प्राथमिकता के आधार पर पांच internship आप अपने इंटरेस्ट के आधार पर, कार्य क्षेत्र के आधार पर यहाँ पर चूज कर सकते हैं। अब कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट कैसे किए जाएंगे, तो आप जो रजिस्ट्रेशन करेंगे, रजिस्ट्रेशन के बाद कंपनी की जो रिक्वायरमेंट रहेगी वो और आपका जो फैमिली बैकग्राउंड है या जो कास्ट वगैरह कैटेगरीज देखी जाएंगी यहाँ पर, तो इस हिसाब से यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। जैसे देखिए S C S T candidate, अन्य पिछड़ा वर्ग, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट, ये यहाँ पर ठीक है। प्रत्येक internship के लिए प्रस्तावों की संख्या के आधार पर उम्मीदवारों के रिज्यूम के साथ लगभग दो गुने या तीन गुने का चयन कंपनी को भेजा जाएगा। तो यहाँ पर ये कंपनी की रिक्वायरमेंट और आपकी जो क्वालिफिकेशन है और जो कैटेगरी है, पूरा फैमिली जो आपका बैकग्राउंड है, उस हिसाब से यहाँ पर प्रेफरेंस के बेस पर शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी। सो, ये है प्रधानमंत्री, अ, pradhanmantri internship yojana एंड इसका जो पोर्टल है, चलिए हम देख लेते हैं पोर्टल एक बार फिर से। तो यहाँ पर आप ये पोर्टल देख रहे हैं एंड यहाँ पर भी आप eligibility चेकआउट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर दिया गया है जॉब स्टेटस वगैरह एंड इक्कीस से चौबीस साल एज होनी चाहिए, फैमिली इनकम के बारे में यहाँ पर बताया गया है, no member has a government job, ठीक है। तो ये आपका है। अब पाँच हज़ार रुपये आपको यहाँ दिया जाएगा पर मंथ और छः हज़ार एक मुश्त यहाँ पर पेमेंट आपको किया जाएगा। तो अभी इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं हुए क्योंकि आप ऊपर स्क्रॉल देख रहे हैं।
यहाँ पर देख रहे हैं पार्टनर कंपनीज के लिए तो ओपन है, लेकिन यहाँ पर यूथ के लिए अभी नहीं है। सो कनेक्ट रहे, इस पोर्टल पर अपडेट रहिएगा अगर आप इस internship के अंतर्गत या इस स्कीम के अंतर्गत इस internship का लाभ लेना चाहते हैं। एंड इससे रिलेटेड अदर कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो आप मुझे comment कर सकते हैं। Thanks for watching.